हेलो, नमस्ते दोस्तों, Harsh Priya ki Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी और मंचूरियन के जैसा दिखने वाला suji ka nashta recipe लेकर आई हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, बनाने का तरीका भी आसान है। तो आप इस नाश्ते को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा सुबह के टाइम में, क्योंकि बहुत जल्दी बनता है ये। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लेना है आपको और उसमें डालना है बारीक वाली एक कप सूजी। आप किसी भी कटोरी से मेज़र कर सकते हैं और उससे आधा आपको डालना है इसमें दही और साथ ही हम इसमें डाल देंगे पानी। तो ये जो कटोरी है छोटी वाली आधा कप के समथिंग है, तो मैंने दो बार पानी डाल रही हूँ। तो लगभग एक कप पानी हो गया और एक कप हमने सूजी ली है। नमक डाल देते हैं इसमें और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये जो सूजी का बैटर हम बनाएंगे ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। अभी हमने इसमें एक कटोरी पानी डाला है और जैसे सूजी फूलेगी तो ये बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। तो देखिए, सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे ढककर हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। तो यहाँ पंद्रह मिनट पूरे हो चुके हैं और देखिए ये जो बैटर है पहले से थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है और ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इससे ज़्यादा पतला या इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए बैटर। तो ये हमारा बैटर तैयार है। इसमें डाल देते हैं दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ, और आप धनिया नहीं डालना पसंद करें तो स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। नमक हम पहले ही इसमें डाल चुके हैं तो और नमक हम नहीं डालेंगे। और ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून के समथिंग खाने वाला सोडा, और आप चाहें तो इसमें इनो का सैशे भी डाल सकते हैं। अब मैं खाने के सोडे के ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा नींबू का रस, ताकि ये जो सोडा है अच्छे से एक्टिव हो जाएगा और ये बैटर है अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। तो जैसे ही आप सोडा नींबू को बैटर में मिक्स करेंगे ये थोड़ा सा फूल जाता है और बैटर जो है फ्लफ़ी हो जाता है। तो इस तरह से हमें ये बैटर तैयार करना है। और ये देखिए आप, इसमें थोड़े थोड़े से बबल्स भी हैं ऊपर, मतलब ये जो हमारा बैटर है एकदम परफेक्ट बन चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया है अप्पे पैन। आप इस नाश्ते को छोटी वाली जो इडली के मोल्ड आते हैं उसमें भी बना सकते हैं और आप किसी भी तरह से जैसे कटोरी में बनाना है उसमें भी बना सकते हैं। और अगर आपके पास ये वाला मोल्ड है तो आप इसमें बनाइएगा, तो इसमें तो लुक भी अच्छा आएगा और साथ ही बहुत ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बनेगा। तो देखिए, इस तरह से आपको अप्पे मोल्ड में ऑयल लगा लेना है अच्छे से, ताकि जो अप्पे बनेंगे ये निकल जाएंगे आसानी से।
लगभग एक एक चम्मच हमें ये बैटर अप्पे पैन में डालना है और ध्यान रखिएगा कि अप्पम पैन से बैटर बाहर नहीं आना चाहिए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा फूल जाते हैं तो फिर पलटने में दिक्कत होती है। तो देखिए मैंने इसको ढक दिया है, कुछ सेकंड के लिए इसे पकने देंगे, फिर इसे ढक्कन हटाकर हम देखेंगे तो ये जो देखिए आप इनको देखेंगे ऊपर से ये थोड़े से ड्राई हो गए हैं, बैटर जो है चिपक नहीं रहा है, इनमें हल्के हल्के से होल्स हो गए हैं और उंगली भी मैंने लगाई तो ये बैटर चिपक नहीं रहा है, तो अब हम इन्हें पलट सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आसानी से हम इन्हें पलट सकते हैं और दूसरी साइड से मतलब जो नीचे वाली साइड थी अच्छे से सिक गई है, क्रिस्पी हो गई है और ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से फूले भी हैं। तो इस तरह से हमारे गोल गोल अप्पे बनकर तैयार हो जाते हैं इस मोल्ड में। ये साउथ इंडिया में बनता है वैसे, लेकिन आज हम इसे थोड़ा सा चाइनीज़ टेस्ट देंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में भी और देखने में भी। तो ये देखिए जो अप्पे हैं बनकर तैयार हो चुके हैं। इस तरह से आपको सारे अप्पे बनाकर तैयार करने हैं और एक बार में बारह अप्पे बन जाते हैं। अगर छः वाला मोल्ड है तो एक बार में छः बन जाएँगे। तो इस तरह से आप ये अप्पे सारे बना लीजिए और आप मेरे बाकी के अप्पे भी देख सकते हैं कितने अच्छे से फूले हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। तो इस तरह से देखिए बहुत ही इजी है अप्पे बनाना। आप इस तरह से इन्हें बना कर रखें और चटनी के साथ भी इन्हें खा सकते हैं। और ये लीजिए हमारे अप्पे बनकर तैयार हो चुके हैं। मैं आपको ये दिखा देती हूँ एक बार। कलर देख सकते हैं आप इनका कितने अच्छे से ये फूले हैं वो भी देख सकते हैं। परफेक्ट हमने बैटर बनाया था तो इस वजह से हमारा जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा। और आप देखिए इनकी सॉफ्टनेस कितने ज़्यादा सॉफ्ट है ये, बहुत ही अच्छी जाली बनी है अंदर से। तो इस बात पर एक लाइक तो बनता है दोस्तों, आप इस तरह से नाश्ता बनाएंगे तो बहुत पसंद आएगा आपको भी और आपकी फैमिली में सबको। तो प्लीज़ इस रेसिपी के लिए एक लाइक तो ज़रूर कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करना। तो देखिए अब मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा एक टेबल स्पून तेल, राई डाली है और जीरा डाल दिया है, साथ ही थोड़े से करी पत्ते डाल दिए हैं। और इस तरह से मैंने एकदम लच्छेदार बारीकी से प्याज को कट कर लिया था तो उसे भी हम डाल देंगे। अब ये जो प्याज के लच्छे हैं इन्हें हम कुछ सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे। हल्का सा इनका कलर चेंज होने लगेगा और ये देखिए कलर इनका चेंज होने लगा है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं शिमला मिर्ची। आप यहाँ पर कोई भी सब्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि पत्ता गोभी, टमाटर भी ले सकते हैं। मसालेदार अगर बना रहे हैं और कई सारी वेजिस डाल के बनाना है तो आप तीन चार तरह की वेजिस ले लीजिए, उससे भी ये बना सकते हैं। मैंने दो ही सब्जियाँ ली हैं, प्याज और शिमला मिर्ची। और यहाँ पर देखिए मैंने शिमला मिर्ची को भी भून लिया और यहाँ पर मैंने दो सॉसेस ले लिए हैं। तो मैंने एक साइड में शेज़वान सॉस लिया है और दूसरी साइड मैंने टमाटो केचप लिया है। शेज़वान सॉस ख़त्म हो गया था तो मैंने कटोरी में निकाल लिया ऐसे।
एक एक चम्मच दोनों सॉस लेने हैं। अगर आपके पास सेजवान नहीं है तो आप सिर्फ टमाटो केचप का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर रेड चिली पेस्ट जो आता है, रेड चिली सॉस, वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सॉस को मैंने भून लिया थोड़ा सा। अब इसमें डाला है मैंने चिली फ्लेक्स, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और इन्हें भी हम अच्छे से भून लेंगे। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आती है, कलर भी बहुत ही अच्छा आता है कश्मीरी लाल मिर्च डालने से। तो इसे आप ज़रूर से डालें और अगर आपके पास नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। नमक डाल दीजिए थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे। पानी मैंने क्यों डाला है ये मैं आपको आगे बताऊंगी। वैसे तो ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पानी डाल लेना बहुत सही रहेगा। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। कुछ सेकंड के लिए मैंने पानी के साथ भी इन्हें अच्छे से भून लिया है। तो अब क्या करेंगे, जो अप्पे हमने बनाकर रखे हैं वो सारे अप्पे हम इस पैन में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। पानी की वजह से इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर आ गया है, तो जो अप्पे हमने डाले हैं इन पर बहुत ही बढ़िया से ये सारा मसाला चिपक जाएगा, सेट हो जाएगा। तो इस वजह से थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी हो जाता है और अगर ना भी डालें तो आपको ऑयल ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो मैंने तो ऑयल ज़्यादा डाला ही नहीं है, तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। तो ये लीजिए हमारा नाश्ता तो बनकर तैयार हो चुका है, हेल्दी, टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है अप्पे के ऊपर, और आपको और भी ज़्यादा गहरा कलर चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। सिर्फ पंद्रह मिनट में ये बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ही इजी प्रोसेस है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता है। ज़रूर से इसे एक बार ट्राई कीजिएगा, बच्चों को से लेकर बड़ों तक बहुत पसंद आएगा सबको। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा।